तो Valmiki Ramayana के Ayodhya Kanda में 117 सर्ग, 117 सर्ग पर हम थे, आधा किया था, 15 तक हमने किया था, जिसमें भरत आदियों के चले जाने के बाद तो Chitrakoot में जहां राम थे वहां ऋषि मुनि बड़े परेशान होते हैं, दुखी मिलते हैं, कानाफूसी करते हैं। राम के पूछने पर पता चला कि राक्षस लोग बहुत ज्यादा वहां परेशान करने लग गए, पहले भी करते थे, अब ज्यादा ही बढ़ गया है परेशान करना। मेनली राम और लक्ष्मण को देख करके उनको वो ज्यादा परेशान कर रहे हैं। तो ऋषि लोगों ने राम से कह करके और दूसरे जगह चले गए जहां थोड़ा कम इस तरह के बदमाश लोगों का प्रभाव हो। तो उनके जाने के बाद राम ने भी सोचा हमें भी छोड़ देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर भरत, लक्ष्मण, माताएं, वशिष्ठ वगैरह सब आए थे, वो चीजें बार बार मेमोरी में आता रहता है। नंबर टू, वो सेना के आने के कारण जो चारों तरफ गंदगी फैली गोबर वगैरह के कारण, तो अब वो इतना आश्रम जैसा नहीं लग रहा है, तो इसलिए वो अंदर जाने की और थोड़े डीप फॉरेस्ट को जाने लगे। और गए तो उनको वहां अत्रि मुनि का आश्रम मिला, अत्रि ऋषि का। तो वहीं पर हम थे जहां अत्रि ऋषि अपनी पत्नी अनसुईया का इंट्रोड्यूस कराते हैं राम के साथ। वो अनसुईया कितनी बड़ी तपस्विनी है तो उसको वो बताते हैं और बताकर कहते हैं सीता से कहिए कि मेरी पत्नी अनसुईया से मिले। तो ऐसा सुनने के बाद राम ने फिर सीता के से रिक्वेस्ट किया कि आप माता अनसुईया से जाकर के मिलिए। तो उसके बाद से हम चलेंगे। सीता त्वेतद्वचः श्रुत्वा राघवस्य हितैषिणः तामत्रिपत्नीं धर्मज्ञामभिचक्राम मैथिली। मिथिला की रहने वाली मैथिली सीता राम से ऐसी अच्छी बातें सुन करके वो अत्रि की पत्नी अनसुईया से मिलने की इच्छा से उनके पास गई। वो अत्रि की पत्नी अनसुईया जो धर्मज्ञा है, धर्म को ठीक ठीक जानती है। शिथिलां वलितां वृद्धां जरा पांडुरमूर्धजां सततं वेपमानांगिं प्रवाते कदलीं यथा। और कैसी है वो अनसुईया? बहुत बुजुर्ग हो गई है, बुढ़ी हो गई है। शिथिलाम, शरीर के अंग सारे <clears throat> ढीले पड़ गए हैं। वलिताम, शरीर में, स्किन में, चर्म में रिंकल्स रिंकल्स आ गए हैं।
वृद्धाम, बहुत ज्यादा बुजुर्ग हैं। जरा पांडुर मूर्धजाम, बुढ़ापा के कारण जो बाल है वो पांडुर सफेद ग्रे कलर का हो गए हैं। सततम वेपमानांगी, कॉन्स्टेंटली सततम अनवरत अंग, उनका शरीर जो है वेपमाना कामती रहती है, जैसे प्रभात तूफान आने पर कदली केले के पेड़ हिलते रहते हैं। बहुत बुजुर्ग हो गई है। ताम तो सीता महाभागा मनसूयाम पतिव्रताम अभ्यवादयद व्यग्रा स्वम नाम समुदाहरत। ऐसी बहुत बुजुर्ग हुई माँ अनसुईया से, जो कि पतिव्रता, अपने पति के प्रति भी बहुत प्रेम और लगाव रखने वाली, उस अनसुईया से मिलकर के सीता ने उनका अभिवादन किया। अभिवादन का अर्थ होता है ग्रीट करना। स्वम नाम समुदाहरत, और उन्होंने अपना नाम बताया अभिवादन करके। आज भी है मेरे ख्याल से वेस्टर्न वर्ल्ड में तो है, आप लोगों ने भी सीखा है कॉर्पोरेट फील्ड में जब काम करते हैं, जैसे आजकल आप मिलते हैं ना किसी से पार्टी वगैरह में, आई मैं I am so and so बोलते हैं ना, तो वो पर अब इंडियन लैंग्वेज में अब ये नहीं रहा कि नमस्ते मैं अमुक हूँ, तो वो नहीं रहा। तो पर प्राचीन काल में संस्कृत लिटरेचर में भी हम देखते हैं, जब कोई किसी से मिलता था, वो पहले से जाना हुआ हो या अनजान हो, अगर किसी ऐसे व्यक्ति से कभी कभार मिलते हैं, रोज नहीं मतलब कभी कभार मिलते हैं, तो उनको नमस्ते या जो भी करके अपना इंट्रोडक्शन के साथ बोलते हैं। तो संस्कृत में उसकी तरीका होती थी, अहम मैं सो एंड सो, अगर थोड़ा ज्यादा बोलना है अमुक की बेटी या बेटा या अमुक का शिष्य या शिष्या, थोड़ा और बताना हो तो अमुक देश की रहने वाली रहने वाला जो आपको प्रणाम करता हूं या करती हूँ। सपोज मैं बोलूं अहम सूर्य नारायण भारतवासी, सपोज मैं अमेरिका में किसी से मिलूं इंटरनेशनल सेमिनार में, तो अहम सूर्य नारायण भारते दिल्ली निवासी, है ना, या अमेरिका देशे ह्यूस्टन निवासी। अमुकस्य, अगर जरूरत है पिता का पेरेंट्स का रेफरेंस देना या गुरु का, तब तो ठीक है, अमुकस्य पुत्र व अमुक शिष्य भवंतम या त्वाम अभिवादये। अभिवादय मतलब अभिवादन करता हूँ, ग्रीट करता हूँ, सर झुका के करते हैं।
<clears throat> किसी का पैर छूना है या दोस्त हो तो गले मिलते हैं, या आशीर्वाद देना है तो छोटा तो आशीर्वाद, पर ये बोलते हैं। इसी तरह सीता ने जब अनसुईया से मिली होगी तो जो स्वनाम बोला, कैसे बोली होगी? अहम मैथिली वास, अहम सीता मिथिला निवासी जनक पुत्री रामपत्नी या दशरथ वधु भवन भवतीम अभिवादये। मैं सीता मिथिला की रहने वाली, जनक की पुत्री, दशरथ की बहू। अब ये तो दिया नहीं क्या बोला, पर जनरली यही पैटर्न होता है, दशरथ की बहू, राम की पत्नी, जो भी उन्होंने बोला होगा दो चार, मतलब जिससे कि आपका पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन मिले सामने वाले को। हम्म, जरूरी नहीं कि यही बोलना। तो ये प्राचीन परंपराएं थी। अभिवाद्य च वैदेहीं तापसीं तामनिंदितां बद्धांजलि पुटाहृष्टा पर्यपृच्छा धनामयम। वैदेही ने, विदेह की रहने वाली सीता ने उस तपस्वी अनसुईया को अभिवादन करके, अर्थात प्रणाम करते, अपना रिस्पेक्ट दिखा करके, बद्धांजलि पुटा अपने हाथ, दोनों हाथ की अंजलियों को, पाम को जोड़ करके, पर्यपृच्छत अनामयम, उनकी अनामयता, जिसको Hindi में कहते हैं हालचाल, Hindi में कहते हैं वेलबींग, पूछा। ये भी पुरानी ट्रेडिशन है। अनामयम पर्यपृच्छत, अमय कहते हैं बीमारी, डिजीज, अनामय हेल्थ। अब वो मंत्र श्लोक बोलते हैं ना, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, उसमें भी वही आमय है। अमय कहते हैं रोग, निरामय निरोग, हेल्दी, सब हेल्दी बने, है ना, बीमार रहित बने। तो अनामय भी सेम चीज है। तो सीता ने अनसुईया का अनामय पूछा, मतलब उनके हालचाल पूछा, कैसी हैं, स्वास्थ्य तो ठीक है, खान पान सब ठीक है, जंगल में कोई परेशानी तो नहीं। जैसे आजकल हम पूछते हैं how are you doing, है ना, how are you. ततः सीतां महाभागां दृष्ट्वा तां धर्मचारिणीं सांत्वयन्त्यब्रवीत् धृष्टा दृष्ट्या धर्ममेवमेवेक्ष्यसे। उस सीता को देख करके, जो कि धर्म का पालन करने वाली है, बहुत ही सांत्वना मूलक भाषा में, बहुत सॉफ्ट एंड सूथिंग लैंग्वेज में अनसुईया ने उनको बोला। त्यक्त्वा ज्ञातिजनं सीते मानमृद्धं च भामिनी अवरुद्धं वने रामं दृष्ट्या त्वम् अनुगच्छसि। हे सीता, तुम सौभाग्य से अपनी सारे ज्ञाति, रिलेटिव, फैमिली, परिवार सबको छोड़ करके मानम, अपना मान सम्मान, रेस्पेक्ट, वृद्धम अपनी जो लग्जरी, जो जो प्रॉस्पेरिटी, उन सबको तुम छोड़ करके राम के साथ वन में आ गए। ये बड़े भाग्य की बात है।
सौभाग्य की बात क्यों? क्योंकि बहुत रेयरली करते हैं लोग ऐसा, आज भी करते हैं, पहले भी करते थे। कितने लोग वो पत्नी होंगे जो पति के होंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं होंगे, कि पति के कष्ट को खुद सहने लगे या पत्नी की कष्ट को पति सहने लगे। अरे उस समय भी नहीं होते थे, आज भी नहीं होते। तो जो होते हैं वो रेयर होते हैं। जंगल में रहना और जाना कोई एक आसान बात नहीं है। बोलने और पढ़ने सुनने में तो वैसे ही लगता है चुटकी में, है ना। और खास करके अगर वो राजा घर का रहने वाला हो, और वो भी कोई दो चार दिन, एक हफ्ते दो हफ्ते कोई कैंपिंग के लिए नहीं, चौदह चौदह साल पूरी, है ना, लाइफ की बहुत बड़ा हिस्सा, it's a big decision. और ऐसा कोई पत्नी, जबकि उसको कोई ना मोरली ना लीगली ना सोशली किसी भी एंगल से सीता का ये ना ड्यूटी थी ना रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो जंगल जाए, कुछ नहीं था। पर उस, ये उसका खुद का चॉइस था कि मैं जाऊंगी। वो नहीं जाती तो किसी भी प्रकार का कुछ नहीं होता, उल्टा लोग और खुश होते, किसी को प्रॉब्लम नहीं होता। पर सीता का अपना चॉइस था कि मेरे पति के साथ में रहूंगी, वो जहां भी जाए वहां जाऊं, जैसा भी रहे मैं वैसे ही रहूं, मुझे उनके बिना नहीं रहना, ये इट्स ओन चॉइस। और इसीलिए अनुसुईया कहती है बड़ी भाग्य की बात, मतलब बड़ी बड़ी बात है, it's it's a big thing. नगरस्थो वनस्थो वा पापो वा यदि वा शुभ यासां स्त्रीणां प्रियो भर्ता तासां लोका महोदया। पति नगर के शहर में रहें या वन जंगल में रहें, पापी है या शुभ है, अच्छा कर्म करने वाला या बुरा कर्म करने वाला, जिन स्त्रियों के लिए उनका पति प्रिय होते हैं, प्यारे होते हैं, जो अपने पति से किसी भी हालत से प्यार करते हैं, धनी है या गरीब हो गया हो, हर परिस्थिति में जो पति का साथ देती पति का साथ देती है, ऐसा पत्नी तासाम लोका महोदया, वो संसार में महोदय होते हैं। दुशीला काम वृत्तो वा धनैर्वा परिवर्जिता स्त्रीणामार्य स्वभावानाम परमं दैवतम पति। पति दुशील हो, खराब कैरेक्टर का हो, या आर्य स्वभाव अच्छे स्वभाव का हो, कामवृत्त गंदे नेचर का हो, धनैर्वा परिवर्जित धन संपत्ति से रहित गरीब हो, जो आर्य स्वभाव वाले स्त्री होते हैं, नोबल नेचर वाले स्त्री, वो हमेशा अपने पति का साथ देते हैं, पति उनके लिए हमेशा देवता बनी रहती है। अब कहेंगे ये क्या बात हो गई है ना, पत्नी का पति क्यों? देखिए कौन किसको उपदेश कर रहा है। अनसुईया सीता को उपदेश कर रहे हैं।
अगर अत्रि राम को उपदेश करते, ठीक अपोजिट बोलते, है ना? नहीं, ये हमेशा ध्यान रखिए, ये सिंगल लेन वाला नहीं है, मैं हमेशा बोलता हूँ, है ना। पति पत्नी में जो भी रिस्पेक्ट है या आदर है, सम्मान है, प्यार है, जो भी है, ये म्यूचुअल होता है। पर जब आपके घर में बेटी हो तो आप अपनी बेटी को समझाओगे ना, है ना। वो, वो बेटे को वो बेटे के बच्चे समझाएंगे, माँ बाप समझाएंगे। अनसुईया सीता से बात करे, और अनसुईया कौन है, किसके लिए अनसुईया फेमस है? पिछले बार वो मित्तल जी ने स्टोरी सुनाई थी, आपको याद होगा। अनसुईया अपने पति के प्रति जो उसकी प्रेम है, जैसे सावित्री है, अनसुईया है, वो उसके लिए फेमस है। तो वो अनसुईया जो अपने पति की प्रेम या पति के प्रति जो उनका आदर भाव है, जिसके कारण वो फेमस है, वो अनसुईया सीता को को जो उपदेश देती है या कुछ बोलती है, तो उसमें वो पति प्रेम वाला हिस्सा तो आएगा ही आएगा। तो इसीलिए यही अनसुईया कहती हैं, ना तो विशिष्टम पश्यामि बांधवम विमृशन्त्यहम सर्वत्र योग्यम वैदेही तपःकृतमिवाव्ययम। वैदेही विदेह की रहने वाली सीता में पति से बेटर कोई बंधु या रिश्तेदार या फ्रेंड और किसी को नहीं समझती हूँ। वो जो पति है वो तुम्हारा इम्पेरिशेबल तपस्या, नष्ट ना होने वाला तपस्या है। पति या पत्नी, आप फिलहाल हम अनसुईया सीता को कहती है तो हम वही लेकर चलते हैं। तो पत्नी के लिए दुनिया में सबसे बड़ा फ्रेंड कौन है? उसका पति है। सुहृद वेल विशर कौन है? उसका पति है। बाकी सब सेकेंडरी में आएंगे ना, बाकी सारे रिश्ते बंधु आएंगे। जब राम को कहा जाएगा तो वाइस वर्सा होगा, तो वही कह रहे हैं। तो पति पत्नी का सबसे बड़ा मित्र है और पति पत्नी का सबसे बड़ा तपस्या है। नत्वेवम अवगच्छन्ति गुणदोषमसस्त्रियः काम वक्तव्य हृदया भर्तृनाथाश्चरन्ति याः। जो स्त्रियां भर्ता का भी भर्ता बन जाते हैं, पति के भी पति बन जाते हैं, वो गुणदोषम न अवगच्छन्ति, वो सही क्या है, गलत क्या है, क्या मेरिट है, क्या डिमेरिट है, क्या धर्म है, क्या अधर्म है, इनको नहीं समझते। क्यों नहीं समझते? वो वो कौन सी स्त्रियां हैं? असत स्त्रियां, जो अच्छे जो अच्छे गुण वाली स्त्रियां नहीं, विकेड लेडी। और काम वक्तव्य हृदय, जिनके लिए अपनी इच्छाओं को पूरा करना ही सबसे बड़ी बात है, उनके लिए और कोई चीज मैटर नहीं करता। अपनी इच्छाओं को पूरी करना जो उनको चाहिए वो इच्छाएं पूरी करनी ही जिनका एकमात्र लक्ष्य है, ऐसे खराब स्त्रियां, उनको सही और गलत की समझ नहीं होता है, वो जनरली भर्तृनाथ होते हैं। और भर्तृनाथ जो भर्ता के ऊपर डोमिनेट करता है, जो पति के ऊपर डोमिनेट करती है, <laughs> जो पति को कंट्रोल करती है,
गुरु जी गुरु जी अभी संस्कृत वाले क्लास में हमने पढ़ा जो श्लोक, उसमें था ना कि जिन जिस जिस समाज में स्त्रियों की पूजा नहीं होती, पूजा नहीं होता, वो वो वहाँ देवता प्रसन्न नहीं होते हैं।
आदर नहीं होता है। हाँ
यहाँ बिल्कुल वही आपको से बताया जा रहा है
हाँ, ये वाइस वर्सा है, इसको आप अपोजिट ना समझे। मतलब क्योंकि अनसुईया सीता से बात कर रही है तो डेफिनेटली एक महिला को कोई समझाए तो पति के बारे में समझाएंगे। तो आप सपोज पति पत्नी में कुछ बहस होता है कि प्रॉब्लम होता है तो काउंसलर के पास जाते हैं, तो काउंसलर पत्नी को अलग से समझाएगी, तो समझाएगा कि देखो पति का पति की क्या इम्पोर्टेंस है, क्या है, उनका ख्याल रखना। पर ऐसा नहीं कि वन साइडेड, पति के साथ जब मिलेगी तो देखो पत्नी का पत्नी कितना इम्पोर्टेंट होती है, उसको सम्मान करना जरूरी है, है ना? नहीं तो वो तो अभी अगेन मैं कह रहा हूँ, अनसुईया सीता से बात कर रही है, इसीलिए। और वो टॉपिक क्यों छिड़ा छिड़ा क्योंकि आपने जो जो त्याग किया है, जो पति के साथ जंगल आने के लिए जो आपने चूज किया है, वो इतनी बड़ी बात है। उस बात को ग्लोरीफाई करने के लिए अनसुईया ये सब बातें कह रही है। तो दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है, जो आपने संस्कृत क्लास में भी पढ़ा मनुस्मृति का, कि जहां पर स्त्रियों का आदर होता है, सम्मान होता है, उस घर में देवताएं खुश होते हैं। जहां स्त्रियों का अपमान होता है वहां देवता भी नहीं रहते हैं, आपकी सारे अच्छे कर्म भी बेकार हो जाता है। तो अब हुआ ना दोनों तरफ, जब पुरुषों को कहा जाए भाई स्त्रियों का रिस्पेक्ट करो, स्त्री को कहा जाए पुरुष का रिस्पेक्ट करो।
दोनों तरफ।
जहां पुरुष भी स्वच्छंद हो जाता है, मतलब अपनी खुशियों का ही चिंता है, तो वो भी जो स्त्री पर फिर डोमिनेट करता है वो भी बेकार होता है। इसी तरह जो पत्नी अपनी खुशी के अलावा और कुछ नहीं दिखता, पति का सुख दुख परेशानियां समस्याएं को नहीं कंसीडर करती, तो वो भी अच्छी नहीं है। तो ये तो वाइस वर्सा है, है ना।
जी जी वैसे बस
प्राप्नुवन्त्य यशश्चैव धर्मभ्रंशं च मैथिली अकार्यवशमापन्ना स्त्रियो या खलु तद्विधा। इस तरह की जो स्त्रियां होती हैं, जो पति के सुख दुख में साथ नहीं देती हैं, या पति के प्रति वो सम, प्यार और सम्मान भाव नहीं होता, <clears throat> हमेशा अपनी इच्छाओं को पूरी करने के लिए ही जो हमेशा इसी सोच में ओवरवेल्म्ड रहते हैं कि मेरी प्लेजर, मेरी लग्जरी, मेरी खुशी, तो वो खुश तो नहीं होते हैं। प्राप्नुवन्ति अयशश्चैव, उनका अयश भी बहुत होता है, इनफेमी, समाज में लोग उनको अच्छा नहीं बोलते हैं और इस तरह के स्त्रियां रास्ते से भटके हुए वाले होते हैं। तद्विधास्तु गुणैर्युक्ता दृष्टलोक परावरः स्त्रिय स्वर्गे चरिष्यन्ति यथा धर्म कृतस्तथा। और जो स्त्रियां धर्म को ठीक ठीक जानते हैं और अच्छा और बुरा का डिस्क्रिमिनेट करना जानते हैं और हमेशा धर्म कार्य का पालन करते हैं, वो स्वर्ग पाने, सुख को पाने वाले होते हैं। तदेव मेनम त्वमनुव्रता सती पतिव्रतानां समयानुवर्तिनी भव स्वभर्तृ सह धर्मचारिणी यशश्च धर्मं च ततः समाप्स्यसि। और हे पतियों के प्रति प्रेम भाव रखने वाली महिलाओं में श्रेष्ठ सीता, तुम उन पत्नियों के लिए आदर्श हो, अनुकरणीय हो, आइडियल हो, जो पति के प्रति प्रेम भाव रखते हैं। इसीलिए अपनी पति के साथ धर्म को आचरण करने वाली बनो। यश धर्म च तथा समाप्स्यति, उससे धर्म भी पाओगे, यश भी पाओगे। पत्नी को धर्म पत्नी बोलते हैं। और संस्कृत में शास्त्रों में जो शब्द आता है धर्मचारिणी, सहधर्मचारिणी, सहधर्मिणी। धर्म कभी भी अकेले निभाया नहीं जाता, खास करके अगर आप गृहस्थी हैं, वानप्रस्थ सन्यासी की बात नहीं कर रहे। धर्म हमेशा पति पत्नी मिलके निभाते हैं। पहले बहुत बार बताया ना, यज्ञ में जो अनमैरिड है या मैरिड होकर के साथ में पति या पत्नी नहीं है, उनको यज्ञ करने का अधिकार ही नहीं है, <laughs> है ना। तो क्यों? धर्म साथ साथ निभाना है। जितने ऋण है, ये ऋणों को साथ साथ चुकाना होता है। पुत्र ऋण चुकाना है, पति पत्नी मिलके बच्चे पैदा करते हैं, उससे पितृ ऋण, माँ बाप का ऋण चुकता है और माँ बाप की सेवा दोनों साथ साथ करते हैं, है ना। पंच महायज्ञ जो है, ब्रह्म यज्ञ, देव यज्ञ, पितृ यज्ञ, अतिथि यज्ञ, बलि वैश, ये पांचों महायज्ञ दोनों मिलके करते हैं।
और अगर इनमें से कोई सपोज ठीक नहीं पड़ा, अर्थात पति का साथ नहीं देती पत्नी या पत्नी का साथ ना देता पति, तो कोई भी धर्म का आचरण कर ही नहीं सकते हो आप। या तो आप विवाह नहीं किया हो, अकेले हो, फिर तो जो थोड़ी बहुत आप कर लोगे। अगर आपकी मन मुताबिक पति या पत्नी नहीं होते हैं तो आप कोई भी अच्छा काम नहीं कर सकते हो, हमेशा अड़ंगा डालेगा ना। सपोज पति जो है चाहता है कि मैं खूब लोगों का भला करूं, दान करूं, और पत्नी को बिल्कुल उसे पसंद नहीं एक पैसा खर्च करनी, तो रोज लड़ाइयां होगी। वाइस वर्षा है, पत्नी को इच्छा है कि मैं खूब यज्ञ पूजा मेडिटेशन करूं, पति नास्तिक है, इस समय क्या रखा है, जो सुपरस्टिशन है, बकवास है, तो भी ढंग से नहीं चल सकती। मतलब जब दोनों में कंपैटिबिलिटी होती है, दोनों एक दूसरे के मन, जो विवाह के मंत्रों में आप बोलते हैं कि तुम भी मेरे मन को समझो, मैं तुम्हारे मन समझूं, ये जो समझना एक दूसरे के माइंड को है ना, तो जब आप एक दूसरे को मन को समझने लग जाते हैं ना, फिर कुछ और बोलने की जरूरत नहीं, आप वो सब कुछ करोगे तब वो सहधर्म होता है। धर्म को करते समय जो साथ देने वाला या देने वाली। तो अनसुईया कहते हैं सीता तुम अपनी पति के सहधर्मचारिणी बनो, बनते रहो। अभी तो बने भी हो, आगे भी बनते रहना। अर्थात राम जो जो धर्म करे वो तुम्हारे साथ करें, ऐसा बन जाना, उसे यश भी कीर्ति भी दोनों मिलेगा। तो ये कुछ उपदेश अनसुईया का सीता के प्रति था। उसके बाद इसी के साथ ये 117 सर्ग पूरा होता है। फिर 118 सर्ग में सीता ने माँ अनसुईया जी के, मतलब माँ शब्द वैसे ही बोल दिया क्योंकि बुजुर्ग हैं, तपस्वी हैं, तपस्वी अनसुईया जी के ये बहुत अच्छी प्यारी बहुत मधुर मीठी मीठी बातें सुन करके सीता ने उनसे बोला, आपने जो कुछ कहा वो सब आप अपने चरित्र के अनुरूप कहा। ये Hindi समझ में आया? आपका जैसा कैरेक्टर है, जिस तरह की आपकी पर्सनालिटी है, आपने बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग ही बातें कही। बात समझ में आती है? सपोज आप बड़े मस्त मौला आदमी है, पीने पिलाने वाले हैं, अब उसी की बात आप आपसे कोई मिलता है तो आप उस वही बातें करते हैं। सपोज आप धर्म Spirituality को बहुत करने और मानने वाले व्यक्ति हैं, आपके पास कोई आता है बैठता है तो आप उसी तरह की बातें करते हैं।
आप बहुत पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होने वाले व्यक्ति हैं, आपके पास कोई आता है, आप वही बातें करते हैं। तो इसको क्या कहते हैं कि आप अपने चरित्र के अनुरूप बातें करना, जैसा आप हो आप उसी तरह की बातें करते हो। तो अनसुईया ने वही बातें बोली, क्योंकि अनसुईया अपनी पति के प्रति जो उनकी जो त्याग है, बात प्रेम है, उसी के लिए वो प्रसिद्ध है। तो उसी के अनुरूप आपने बात की। आपने जो कहा ये मुझे पहले से भी पता था। राम अगर गरीब भी हो जाए, ये सीता की बात है, मैं वो श्लोक नहीं ले रहा हूं आपको कर, कमजोर भी हो जाएं, गरीब भी हो जाएं, राजा कभी बने भी नहीं, तो भी मैं उनका साथ नहीं छोड़ूंगी। बात तो ये है ही नहीं। राम इतना प्रिय है, सबका प्यारा है, छोड़ने का सवाल ही इतना कहाँ उठता है। राम अगर प्यारा नहीं होते, दुखी होते, गरीब हो जाते, कंगाल हो जाते, बर्बाद हो जाते, तो भी मैं उनकी साथ नहीं छोड़ती। और राम तो हरे भरे हैं, खुश हैं, सारे दुनिया उनसे प्यार, पूरा अयोध्या नगरी उनसे प्यार करती है, आप कैसे छोड़ दूंगी? <laughs> नहीं छोड़ने वाली हूँ, चिंता मत करिए। और आपने जो उपदेश दिया वो वो मैं पहले से जानती हूँ। मेरे पिता और माता ने जो कुछ मुझे कहा था मुझे अभी भी याद है। जब मैं ब्याह करके आई और माँ कौशल्या, सास कौशल्या ने जो कुछ भी मुझे बताया था पहले दिन, वो सब भी मुझे याद है। मेरे ससुर दशरथ ने जो कुछ मुझे बोला अभी भी याद है, और मैं वो सबका पालन करती हूँ। आपने जो कहा वो मैं पहले से ही पालन करती हूँ और पहले से भी मैं जानती हूँ। पर आपने जो कहा वो बड़ा प्रिय था, प्यारा था, अच्छा लगा, मधुर था। तब ये सब सुन करके अनसुईया और प्रसन्न हुई, खुश हुई कि सीता ने उनकी बातों को बड़े आदर पूर्वक सुना, माना। और सीता की वो जो बातें अनसुईया ने सुनी तो उनको भी बड़ा अच्छा लगा। तो खुश होकर अपने घर कुटिया में जो कुछ भी उनके पास कुछ अच्छे अच्छे आभूषण ऑर्नामेंट्स थे या कुछ अच्छे कपड़े थे और कुछ अनुलेपन, सीधी भाषा में आज की भाषा में कहें जो मेकअप के सामान है। <laughs> तो प्राचीन जमाने में अनुलेपन क्या होता था? आजकल तो कॉस्मेटिक्स होते हैं ना, पहले कॉस्मेटिक्स क्या होते थे? हर्ब हर्ब से होते थे। और जंगल में तो ज्यादा मिलते हैं, चंदन की है ना लकड़ी को घिस करके जो बनाते हैं, फूलों को सुखा करके उसकी पाउडर या पेस्ट बना के बनते हैं, आ, आ, पत्ते खास तरह, मेहंदी, मेहंदी भी तो उसका भी है ना, पत्तों का ये हर्ब का ये है।
इसी तरह खुशबू के लिए भी, परफ्यूम के लिए भी, शरीर को शीतल रखने के लिए भी, सुंदर दिखने के लिए भी जो बहुत सारे महिलाएं खास करके ये सब चीजें यूज करती हैं, तो अनसुईया के पास जो कुछ भी था और सुगंध मतलब फ्रेग्रेंस, परफ्यूम और कपड़े, ऑर्नामेंट्स, हार, बहुत कुछ उनको गिफ्ट में दिया। तो सीता खुश होकर के ये सब अपने साथ ली। उसके बाद अनसुईया ने उनसे पूछा देने के बाद कि ये बताओ तुम्हारी जो शादी विवाह हुआ वो कैसे हुआ राम के साथ? होता है ना, महिलाएं जब बैठते हैं तो बहुत सारी चीजें बातें करती हैं। तो जी ऐसे स्वयंवर में हुआ। तो थोड़ा शुरू से बताओ कैसे तुम्हारी विवाह हुआ, राम से कैसे मिले, क्या क्या हुआ, सब बताओ। तो फिर सीता ने अपने पैदा जब से हुई है बिल्कुल कैसे मैं आ, मेरे पिताजी यज्ञ के लिए जहाँ यज्ञ करना होता है उस जमीन को एक बार हल चला के खोद करके बराबर करते हैं, तो तो यजमान होता है वो हल चलाता है पहला दिन, पहला हल। तो राजा जनक जब यज्ञ भूमि को प्लेन बनाने के लिए हल चला रहे थे तो वहीं बगल में मिट्टी में मैं मिली, तो उनको आश्चर्य हुआ, तो उन्होंने गोद में लिया। फिर फिर बोला ये तो मेरी बेटी, मेरी को, वो निसंतान थे, उनका कोई बच्चा नहीं था, तो उन्होंने मुझे अपना गोद लिया और अपनी बड़ी महारानी को बेटी के रूप में उनको दिया, और मैं फिर वहीं पली बढ़ी। मेरा नाम सीता इसीलिए पड़ा क्योंकि वो हल हल की जो वो जो फाल होता है उसको हल सीता कहते हैं, उसके कारण से मेरा नाम सीता पड़ा। मैं वहां बढ़ने लगी धीरे धीरे। जब मेरा विवाह का एज हो गया, मेरे पिताजी ढूंढने लगे, बहुत परेशान हुए, कहीं उनको अपने मन पसंद लड़का मिला नहीं तो दुखी रहने लगे। तो एक दिन उनके पास जो स्टोरी आप जानते हैं वो सब सीता ने सुनाया। वो उनके पास एक बहुत हेवी धनु था, बहुत हेवी था, इतना हेवी कि उसको दर्जनों लोग उठाए भी उठ नहीं सकता। तो फिर मेरे जो प्रस्ताव आता था मेरे लिए वो जनक पिताजी को पसंद नहीं था, तो उन्होंने फिर आखिर में रखा जो भी व्यक्ति ये जो हेवी धनु को उठाएगा और उसमें बाण लगा देगा तो मैं उसे मेरे अपनी बेटी का ब्याह कराऊंगा। तो उसी समय राम अपने लक्ष्मण विश्वामित्र के साथ वहां पहुंचे, तो उन्होंने ट्राई किया तो ट्राई किया तो धनु टूट गया। तो फिर हमारे पिताजी ने कहा कि हमारे जो कंडीशन था उसके हिसाब से आपको विवाह करना पड़ेगा। पर राम तब भी राजी नहीं हुए, उनकी इच्छा तो थी पर राजी नहीं हुए। क्यों? क्योंकि उनको अपने पिताजी से अभी तक अनुमति नहीं मिली।
तो फिर मेरे पिताजी ने अयोध्या को लोग भेजा, दशरथ जी को ये सूचना दी। दशरथ जी की जब परमिशन मिला तब राम ने हाँ बोला। फिर मेरे साथ हुई मेरी छोटी बहन उर्मिला का लक्ष्मण से, फिर मेरी जो कजन सिस्टर्स हैं उनका भरत और शत्रुघ्न, पूरी स्टोरी उन्होंने पूरी, जैसे महिलाएं बैठ करके बातें करते हैं अपनी सारी ना, बड़े मजे लेकर के अपनी सारी घटनाएं सुनाते हैं, तो उन्होंने पूरी कहानी सुनाई। तो अनसुईया को बहुत अच्छा लगा और उन्होंने कहा जिस ढंग से तुमने बोला, जितनी स्पष्टता से, जितनी वो एक शब्द आता है जो आप लोगों को भी ध्यान देना चाहिए कि जो अच्छा अच्छा बोलना क्या होता है, जहां आपका हर वो सिंगल वर्ड बिल्कुल मोती की तरह अलग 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 होकर के निकले, मतलब every single word should can be heard properly. जिस तरह आपने हर शब्द को प्रॉपरली प्रोनाउंस किया और बोला, जिस मिठास के साथ बोला, वो मुझे बड़ा अच्छा लगा। आप बड़े अच्छा बोलने वाली हैं। तो कहानी सुन के बड़े खुश हुए। तब उन्होंने आभूषण वगैरह दिया। फिर आगे क्या होता है फिर हम अगले सर्ग में उसको देखते हैं। अनसूया तो धर्मज्ञा श्रुत्वा तां महतीं कथां पर्यष्वजत बाहुभ्यां शिरस्याग्राय मैथिलीं। धर्म को ठीक ठीक समझने वाली अनसूया ने सीता से वो बड़ी रोचक, मनोरंजक, बहुत ही अच्छी कहानी को, वो जो घटना को सुन करके बहुत खुश हुई। खुश होकर के बाहुभ्याम पर्यस्वजत, अपने भुजाओं से, बाहुओं से उन्होंने उसको आलिंगन किया, हग किया, एम्ब्रेस किया। शिरसी आघ्राय मैथिली, मैथिली सीता के सर को चुमा और जोर से उनको अपने गले लगाया और क्या बोला, व्यक्ताक्षर पदम चित्रम भाषितम मधुरम त्वया यथा स्वयंवरम वृत्तम तत्सर्वं हि श्रुतम मया रमेहम कथयाते तु दृढ़म मधुर भाषिणी। हे सीता, आपने जैसे हर शब्द को बिल्कुल क्लियरली, हर सिलेबल को, हर अक्षर को, हर पद को, हर वर्ड को, शब्द को व्यक्त बहुत क्लियरली बोला, चित्रम बहुत वंडरफुल वे में बोला, मधुरम बहुत मिठास के साथ बोला। क्या बोला, अपने स्वयंवर का जो वृत्त है, स्वयंवर समझते हैं ना, जो विवाह के समय जो पुरुष को चुनना होता है, ये सब सुन करके रमे हम कथयाते, आपकी कहानी से मैं बहुत मजा आया मुझे, है ना, बहुत आनंदित, रमण करना मतलब होता है, बहुत डिलाइट हुआ, बहुत रिजॉइस, खुश हुआ।
रविरस्तंगतः श्रीमान उपोह्य रजनीं शिवां दिवसं प्रतिकीर्णानामाहारार्थं पतत्रिणां संध्याकाले निलीनानां निद्रार्थं श्रूयते ध्वनिः। और अनसुया और सीता की इस तरह के बातचीत में शाम हो गई है। कैसे शाम हुआ है कभी वर्णन करते हैं। रविरस्तंगत, रवि अस्त को चला गया, सनसेट हो गया, रवि मतलब सूरज। उपोह्य रजनीम शिवाम, शिव कहते हैं पवित्र मंगल, मंगल रजनी के पास आ गया। अर्थात वो जो मंगलमय कल्याणमय ऑस्पिशियस नाइट है, सूरज उसकी क्लोज हो गया, रात आने लग गया। दिवसम प्रतिकिरणानाम आहारार्थम पतत्रिणाम, पतत्री कहते हैं बर्ड्स, पक्षी। पक्षी जो दिन में दिवस में आहारार्थम खाना ढूंढने के लिए प्रतिकिरण इधर उधर सब बिखरे हुए थे, वो संध्या काले शाम के समय निलीनानाम निद्रार्थम रेस्ट करने के लिए, सोने के लिए वापस आ गए। ऐसे पक्षियों की ध्वनि आवाज सुनाई देने लगा, मतलब शाम होने लग गया है। कैसे पता चला? क्योंकि सारे पक्षी जो सुबह होते ही इधर उधर खाना ढूंढने चले जाते हैं, अब वो वापस आ गए हैं, उनकी आवाज आवाज सब सुनाई देने लगा है। एते चाप्यभिषेकार्द्रा मुनय कलशोद्यता सहिता उपवर्तन्ते सलिला प्लुतवल्कला। और ये जो मुनि लोग है, मुनि ऋषि लोग है, शाम होते ही कैसे पता चला कि शाम हो गया? ये सब लोग शाम को जो नहाने जाते हैं नदी के, नदी में नहा धो करके आने लग गए, और नहा करके जब आते हैं साथ में अपने घड़े में पानी भर के लाते हैं कुटिया में पीने के लिए। थोड़ी हैंडपंप और या टैप होता था, वो नदी के पानी लेकर आते थे। और पता कैसे चला नहाए? क्योंकि वो जो बलकल पहने हुए हैं वो सब भीगा हुआ है। ऋषीणाम अग्निहोत्रेषु हुतेषु विधि पूर्वकम कपोतांगारुणो धूमो दृश्यते पवनोद्धता। शाम को सूर्य के अस्त होने से पहले, सनसेट से पहले अग्निहोत्र होता है। अग्निहोत्र जानते हैं ना, सुबह और शाम जो दैनिक हवन होता है, जो डेली हवन होता है सुबह और शाम, उसको अग्निहोत्र कहते हैं। और वो सूर्यास्त से पहले, सनसेट से पहले हो जाता है। वो अग्निहोत्र हो चुका है, कैसे पता चला? कपोतांगारुणो धूमो, वो जो धुआं कबूतर के शरीर के तरह धुंधला धुंधला सा है, ऐसे धुआं ऊपर दिखने लग गया है, मतलब अग्निहोत्र या तो हो चुका है व हो रहा है, इससे लग रहा है कि शाम हो गई। अल्प पर्णा ही तरवो घनीभूता समन्तत।
प्रकृष्टेन्द्रिय देशे अस्मिन्न प्रकाशन्ति वही दिशा। जिन तरु, तरु कहते हैं पेड़, तरव बहुवचन में पेड़ है, जिन पेड़ों में पर्ण पत्ते अल-, अल्प कम होते हैं, कम पत्ते या बिना पत्ते वाले जो पेड़ होते हैं, वो अंधेरे के कारण अब कम दिखने लगते हैं। धीरे धीरे जो दिशाएं हैं, जो डायरेक्शन है, वो अपने आंखों से धीरे धीरे ओझल होने लगे हैं। रजनी चर सत्वानी प्रचरंती समन्तत। रात को जो जानवर बाहर निकलते हैं, उल्लू है या दूसरे तरह के जो एनिमल्स हैं, वो अब चारों तरफ बाहर दिखने लग गए हैं। तपोवन मृगायेते वेदी तीर्थे सुशेरते। और जो हिरण या छोटे जानवर, जो डोमेस्टिक एनिमल, जो कि तपोवन में ऋषि के आश्रम में हमेशा रहते हैं, जैसे आजकल आप डॉगी डॉग पालते हैं, बिल्ली पालते हैं, तो तपोवन में क्या पालते थे? वो हिरण होते थे, खरगोश होते थे, इस तरह के जानवर। ये जो जिसको आप डोमेस्टिक जो पेट होते हैं, वो सब जहाँ यज्ञ वगैरह होता है ना, यज्ञ अब अंधेरा हो गया तो वो यज्ञ वेदी के आसपास वो सब सो जाते हैं। तो हिरण सब यज्ञ वेदी के आसपास सोने लग गए हैं। संप्रवृत्त निशासीते नक्षत्र समलंकृता ज्योत्स्ना प्रावरणश्चंद्रो दृश्यते अभ्युदितोंबरे। हे सीता, निशा आ गई है। निशा मतलब रात, रात आ गई है, नक्षत्रों से सजी धजी, चांद अपनी चांदनी को अर्थात जो उसकी किरण है वो बिखेरने लग गई है आकाश में। इसीलिए हे सीता, गम्यतामनुजानामि रामस्यानुचरी भव कथयन्त्या हि मधुरम त्वयाहं परितोषिता। अब सीता आप जाओ, राम के पास जाओ, आपने जो मुझे बोला उससे मैं बहुत खुश हूं। और जाने से पहले एक चीज सीता, अलंकुरु च तावत्त्वं प्रत्यक्षं मम मैथिली प्रीतिं जनय मे वत्से दिव्यालंकार शोभिता। ये जो मैंने आपको कपड़े दिए, वस्त्र दिया, ऑर्नामेंट्स अलंकार दिए, और ये जो अनुलेपन जो मेकअप सामान दिए, कॉस्मेटिक्स दिए, उन सबको एक बार मेरे पहन करके मेरे सामने आइए, मुझे बड़ी खुशी होगी ये देख करके। जब आप किसी को गिफ्ट देते हैं तो आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वो गिफ्ट को वो यूज करे, है ना, और आप देखें कि वो कपड़े आपका दिया हुआ गिफ्ट पहन कर वो आता है। सा तथा समलंकृत्य सीता सुरसुतोपमा प्रणम्य शिरता शिरसा तस्मै रामं तु अभिमुखी ययौ। और सीता ने उनकी बात मानी, उनके द्वारा दिए गए कपड़े आभूषण वगैरह पहन करके आई। कैसे लगी? सुरसुतोपमा, मानो मतलब देवताओं के घर में पैदा होने वाली लड़की देवी के समान दिखने वाली सीता आई और उन्होंने अनसुईया को सर झुका करके प्रणाम किया।
और राम के पास वापस चली गई। तथा तो भूषिताम सीताम ददर्श बदताम वर राघव प्रतिदानेन तपस्विन्या जहर्ष च। और जब राम ने अपनी पत्नी सीता को इतने सारे आभूषण से और इतने बढ़िया बढ़िया कपड़े पहन करके आए हुए देखा, तो प्रीतिदान, एक शब्द ध्यान रखिए, प्रीतिदान, जो कि तपस्वी के द्वारा प्रीतिदान के रूप में दिया गया था। प्रीतिदान क्या होता है? गिफ्ट, जिसको आप कहते हैं गिफ्ट, है ना। एक तो Hindi में उपहार भी बोलते हैं, उपहार, वो भी संस्कृत में भी उपहार है। ये एक और एक शब्द है, दान समझते हैं ना, दान मतलब किसी को देना। प्रीतिदान जो चीजें आप प्यार से देते, वही तो गिफ्ट है ना। गिफ्ट आप किसको कहते हैं? जब प्रीति से, प्यार से देते, तो शब्द क्या दिया? प्रीतिदान। कितना खूबसूरत शब्द देखिए, प्रीतिदान है? अर्थात तो प्यार से जो उपहार दिया तपस्वी अनसुईया ने, उसको देख करके राम बड़े जहर्ष, बहुत अधिक खुश हो गए। न्यवेदयत ततः सर्वं सीता रामाय मैथिली प्रीतिदानम तपस्विन्या वसनाभरण स्रजम। और मैथिली ने राम को सब कुछ घटना सुनाई, क्या क्या हुआ, उन्होंने अनसुईया ने क्या पूछा, उन्होंने क्या आंसर दिया, और कैसे उन्होंने वसन कहते हैं कपड़े, आभरण कहते हैं ऑर्नामेंट्स, स्रज कहते हैं माला, ये सब जो प्रीतिदान के रूप में, गिफ्ट के रूप में दिया, ये सब चीजों को भी उन्होंने सुनाया। प्रहृष्ट त्वभवत रामो लक्ष्मणश्च महारथ मैथिल्या सत्क्रियां दृष्ट्वा मानुषेषु सुदुर्लभाम। राम बहुत प्रसन्न हुए, बहुत खुश हुए, लक्ष्मण भी बहुत खुश हुए। मैथिली को जिस तरह अनसुईया ने रिसीव किया, मैथिली समझते हैं ना सीता, और जैसे प्रीतिदान दिया, ये सब देख करके राम और लक्ष्मण बहुत खुश हुए। ततस्ताम शर्वरीं प्रीत पुण्याम शशि निभानन अर्चित स्थापसे सिद्धे ध्रुवासन रघुनंदन। शर्वरी कहते हैं रात, चांद की किरणों से प्रकाशित रात को, रात को उस दिन अपना वहां सोए बिताया। और अगले दिन सुबह तस्याम रात्र्याम व्यतीतायाम अभिषिच्य हुताग्निकान आपृच्छेताम नरव्याघ्रो तापसान अन्वगोचरान। अगले दिन जब सुबह हुआ, राम लक्ष्मण सीता दोनों उठे, अभिषिच्य नहा धो करके, हुताग्नि का, अग्नि का आहुति, अग्नि की आहुति मतलब अग्निहोत्र, ध्यान रखिए अग्निहोत्र रोज सुबह शाम होता है, प्रातः और सायं। और राम लक्ष्मण सीता भी, ऋषि मुनियों को छोड़िए, राम लक्ष्मण सीता भी प्रतिदिन जब राजमहल में थे तो भी करते थे, और जंगल में है तो भी करते हैं। सुबह उठ के उन्होंने अग्निहोत्र किया, करने के बाद दोनों राम और लक्ष्मण गए जो तपस्वी लोग थे उनसे अपृच्छा लेने के लिए, अपृच्छा कहते हैं परमिशन, कि हमें और आगे बढ़ना है, तो रास्ते में पड़ गया अत्रि मुनि का आश्रम, कि आगे बढ़ना है, अब आप अनुमति दीजिए, हम आगे बढ़ते हैं। तावुचुस्ते वनचरास्तापसा धर्मचारिण वनस्य तस्य संसारम राक्षसै समभिलुप्तम। राम और लक्ष्मण की परमिशन मांगने पर वहां जो धर्म का पालन करने वाले तपस्वी लोग थे, वनचर जो जंगल में रहने वाले, उन्होंने राम और लक्ष्मण से कहा कि हे राम और लक्ष्मण, इस जंगल में संचर करना, आना जाना, मूवमेंट करना बहुत डेंजरियस है, क्योंकि राक्षसी समभिप्लुतम, सब जगह से राक्षस भरे पड़े हैं, कभी भी अटैक कर सकते हैं, केयरफुल रहना। ये राक्षस रक्षांसी पुरुषादानी, ये राक्षस इंसानों को भी खा जाते हैं, नाना रूपाणी, अलग अलग तरह के रूप भी वाले होते हैं। वसंती अस्मिन अरण्य महारण्य, इसी जंगल में वो रहते हैं और खाली राक्षस नहीं होते हैं। व्यालाश्च रुधिराशना, और ये जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, जो जो वायलेंट एनिमल्स होते हैं, क्रूर पशु, वो भी रहते हैं, जो कि रुधिर, दूसरों का खून और मांस खाने वाले, वो भी रहते हैं। इसलिए आप लोग थोड़े सावधान होकर के रहना। उच्छिष्टम वा प्रमत्तम वा तापसम धर्मचारिणम अदंती अस्मिन महारण्ये तान निवारय राघव। हे राघव, ये राक्षस और ये जो जंगली जानवर, ये कभी कभी हमारे ऋषियों को, मुनियों को, तपस्वियों को, इनको भी खा जाते हैं। एष पंथा महर्षीणाम फलान्याहरताम वने अनेन तु वनम दुर्गम गंतुम राघवते क्षमम। हाँ, ये एक रास्ता है, देखिए ये जो रास्ता है, एष पंथा, पंथा कहते हैं मार्ग, रास्ता। महर्षि लोग, ऋषि मुनि लोग इसी रास्ते में जाते हैं, फलानी आहरताम, फल फूल लाने के लिए इसी रास्ता को प्रयोग करते हैं, जो कंपैरेटिवली रिलेटिवली थोड़ा सेफ है। इसीलिए हे राघव, आप इसी रास्ते से ही अपना यात्रा करिए। इति वतै प्रांजलिभिस्तपस्विभिर्द्विजयीकृत स्वस्त्ययनः परन्तप वनं सभार्य प्रविवेश राघव सलक्षण सूर्य इव भ्रमंडलम। इस तरह हाथ जोड़ करके तपस्वियों के द्वारा राम और लक्ष्मण को मार्गदर्शन करने के बाद स्वस्तिवाचन के साथ राम और लक्ष्मण सीता को आगे जाने दिया।
अब राम लक्ष राम अपने भाई लक्ष्मण और पत्नी सीता के साथ आगे बढ़ने लगे जंगल के डीप जंगल, घने जंगल की ओर, मानो सूरज अपने बादलों के मंडलों के बीच में जा रहा हो। इसी के साथ आपकी Ayodhya Kanda पूरा होता है। अरण्य कांड, अरण्य कहते हैं जंगल, जो रियल जंगल है अब शुरू होगा, जो जंगल की कहानी। जो राम लक्ष्मण सीता घने जंगल के अंदर आश्रम बना के रहते हैं। फिर अगले बार जो अरण्य कांड में जानेंगे तो वहां उनको वो सामना होता है रावण का जो कमांडर्स होते हैं या जो जो उन्होंने लगा रखा है वहां, शूर्पणखा, खर, दूषण आदि, तो उनके सामना होता है, उनको मारते हैं। फिर शूर्पणखा का इंसिडेंट होता है, फिर वो अरण्य कांड में फिर बदला लेने के लिए रावण मरीच को भेजता है, तो मारीच के साथ साथ फिर वो सीता का अपहरण होता है। अगले बार अरण्य कांड में जानेंगे।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।